हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका गेट इट क्लियर चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आपका एचपी Panchayat Secretary का जो रिटर्न का रिज़ल्ट है वो ऑलरेडी आ चुका है और बच्चों को अपने अपने मार्क्स भी पता चल चुके हैं। तो आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि आपकी उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है वो क्या जाने वाली है हर डिस्ट्रिक्ट की। तो दोस्तों, सबसे पहले हम देखें आपके पेपर के बारे में बात करें तो आपसे पेपर में पूछे गए थे कौन-कौन से सेक्शन गाइस। जीके का सेक्शन था, इंग्लिश का सेक्शन था, हिंदी का था, मैथ्स का था। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले मैं बात करूँ आपके जीके के सेक्शन के, तो आपको पता है जिस जिसने भी एग्ज़ाम दिया होगा आपका जीके का सेक्शन जो था वो इतना टफ नहीं था, अच्छे क्वेश्चन उसमें पूछे गए थे और बेसिक क्वेश्चन थे। ठीक है गाइस, हिंदी में भी आपके बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे। अगर आपने बेसिक, अ, भी अगर चीज़ों को पढ़ा होता तो आप उसमें ईजिली स्कोर कर सकते थे। मैथमेटिक्स की बात करें दोस्तों तो मैथमेटिक्स में भी ऐसे, उम, क्वेश्चंस थे कि बेसिक कंसेप्ट्स के ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत हाई फाई लेवल के क्वेश्चन उन्होंने नहीं पूछे थे, तो जिसको आप इजीली जो थे वो सॉल्व कर सकते थे। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में भी आपके ठीक क्वेश्चंस पूछे गए थे, नॉर्मली आप अच्छा स्कोर उसमें भी कर सकते थे। ओवरऑल देखें तो दोस्तों आपका पेपर जो था वो इतना टफ नहीं था, इसको हम इजी पेपर बोल सकते थे। और टाइम देखें तो टाइम भी दोस्तों इसमें आपको भरपूर दिया गया था। ठीक है, तो मतलब आपका ऐसा नहीं था कि पेपर लेंथी था या बच्चों से पेपर छूट सकता था, ऐसा कुछ नहीं था। बच्चों ने टाइम से पहले ही पेपर को कंप्लीट कर लिया था। तो वो दोस्तों देखें हम सबसे पहले कि आपकी वैकेंसीज, तो यहाँ पर बिलासपुर में देखें तो 9 वैकेंसीज आपकी अवेलेबल थी, चंबा में 2, हमीरपुर में 18, कांगड़ा में 50, किन्नौर में 1, कुल्लू में 14, लाहौल स्पीति में 2, मंडी में 50, शिमला में 50, सिरमौर में 22, सोलन में 19 और ऊना में 2। तो टोटल आपकी वैकेंसीज जो थी वो थी 239। तो गाइस यहाँ पर वैकेंसीज को जो है वो बहुत ज़्यादा सब कैटेगरीज में बांटा गया है। ठीक है, जैसे कि मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। जैसे सबसे पहले आप देखेंगे बिलासपुर में, तो बिलासपुर में इतनी सारी कैटेगरीज हैं और हर कैटेगरीज के लिए तो आप देखेंगे कि वैकेंसीज 2 2 3 3 या 1 ऐसे वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है गाइस, चाहे आप कोई भी डिस्ट्रिक्ट उठा के देख लो, ज़्यादा से ज़्यादा कितनी होंगी, 10 वैकेंसीज गई होंगी किसी एक पर्टिकुलर कैटेगरी को, उससे ज़्यादा किसी भी कैटेगरी को कोई वैकेंसीज यहाँ पर नहीं देखने को मिलेगी। ठीक है गाइस, तो उस चीज़ को ध्यान में रख के ही मैंने आपके लिए कट ऑफ, अ, तैयार किया है। ठीक है, जैसे कि हम देखेंगे सबसे पहले हम बात करें बिलासपुर की दोस्तों, तो अब बात होती है कि आपका जो नेक्स्ट लेवल है एचपी Panchayat Secretary का, उसमें आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो आपको पता है टाइपिंग टेस्ट की रेशो जो रहती है वो आपकी रहती है वन रेशो टेन, मतलब एक सीट के लिए दस बच्चों को वहाँ पर जनरली बुलाया जाता है, जहाँ तक अभी तक हमने देखा है। अब इनके डिपेंड करेगा कि जब ये अपनी पीडीएफ डालते हैं और नेक्स्ट राउंड के लिए कैंडिडेट्स को बुलाते हैं तो ये कितनी रेशो लेते हैं। पर यहाँ पर जनरली देखा है एज पर गवर्नमेंट के रूल्स के, तो उसके अकॉर्डिंग वन रेशो टेन ही लेते हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बोला कि हर कैटेगरी की एक एक दो दो वैकेंसी थी और स्कोर भी आप देखेंगे बच्चों ने अच्छा किया हुआ है इस पेपर में, ठीक है। तो बिलासपुर की मैंने कट ऑफ जो बनाई है वो बनाई है 62 प्लस। तो गाइस यहाँ पर जिनके बासठ और बासठ से ज़्यादा मार्क्स बन रहे हैं उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जा सकता है, तो आपने अपनी टाइपिंग की तैयारी शुरू कर देनी है। नेक्स्ट देखिए चंबा, चंबा के लिए कट ऑफ जाएगा 60 से लेके 60 प्लस तक जा सकता है दोस्तों, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है गाइस। तो इस चीज़ का आपने खुद ध्यान रखना है, ठीक है। तो जनरली जहाँ तक मैंने पेपर को एनालाइज किया तो उसके बेसिस के ऊपर मैंने ये सारी चीज़ें बनाई, ठीक है। नंबर थर्ड पर देखें कांगड़ा, कांगड़ा में भी 60 प्लस जाने के चांसेस है, क्योंकि गाइस बहुत सारी सीट्स जो हैं वो आपकी एससी, एसटी, फिर बाकी और सारी जो सब कैटेगरीज होती हैं उनके लिए गई हुई हैं, तो उसके बेसिस के ऊपर ही यहाँ पर कट ऑफ जाने के चांसेस जो है वो कम है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए हम किन्नौर, तो किन्नौर की कट ऑफ 50 प्लस जाएगी, क्योंकि गाइस यहाँ पर भी रिजर्व कैटेगरी की ही सीट है, तो रिजर्व कैटेगरी के केस में आपकी कट ऑफ जो है वो कम जाती है। कुल्लू, कुल्लू में कट ऑफ जाएगी 63 प्लस दोस्तों। नेक्स्ट हम देखें यहाँ पर लाहौल स्पीति, लाहौल एंड स्पीति में 60 प्लस। अब मैं ये नहीं बोल सकती दोस्तों कि भाई सब कैटेगरी, कभी-कभी ऐसा होता है कि जो आपका एससी का कैंडिडेट होता है उसके ज़्यादा मार्क्स होते हैं देन जनरल कैटेगरी, तो इस चीज़ को कभी-कभी बैलेंस कर पाना भी मुश्किल हो जाता है कि हाँ ऐसा होता है कभी-कभी एससी की कट ऑफ ज़्यादा चल जाती है और अदर कैटेगरीज की कट ऑफ कम रहती है, तो डिपेंड करता है कि कैंडिडेट्स ने कितने लिए हैं। बट जहाँ तक हमने पिछला सिनेरियो देखा है आपके एग्जाम्स की कट ऑफ का, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इतनी कट ऑफ जाने के चांसेस हैं। हमीरपुर, हमीरपुर में जाएगी 66 प्लस। और गाइज ये मैंने जो हमीरपुर की कट ऑफ ली है वो ली है मैंने जनरल कैटेगरी को देख के कि जनरल कैटेगरी में जिसके मार्क्स 66 और उससे ज़्यादा बन रहे हैं उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जा सकता है, और अदर सब कैटेगरीज जो है इस डिस्ट्रिक्ट की उसके लिए कट ऑफ जो है वो इससे कम ही जाएगा, ठीक है इस। अब नेक्स्ट देखिए हम मंडी, मंडी में कट ऑफ जाएगा 65 प्लस, जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि टोटल यहाँ पर वैकेंसीज देखें तो अनरिजर्व कैटेगरी की 11 है। मैंने अनरिजर्व कैटेगरी को देख के ये कट ऑफ बनाई है और बाकी कैटेगरी की कट ऑफ जो है वो इससे कम ही जाएगी, ठीक है।
डिस्ट्रिक्ट शिमला डिस्ट्रिक्ट शिमला की जाएगी 66 प्लस और ये अनरिजर्व कैटेगरी के लिए मैंने बनाई है क्योंकि डिस्ट्रिक्ट शिमला और मंडी के लिए आपकी वैकेंसी जो है अनरिजर्व कैटेगरी की सेम सेम ही है। ज़्यादा फ़र्क यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगा कट ऑफ़ का तो यहाँ पर प्लस माइनस एक ऊपर नीचे हो सकता है मार्क्स का, बट जनरली इतनी ही जाएगी आपकी। सिरमौर सिरमौर की जाएगी 67 प्लस, यहाँ मैंने अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ़ बनाई है, अदर कैटेगरीज की कट ऑफ़ इससे कम जाएगी। सोलन की जाएगी आपकी, इसकी कट ऑफ़ की बात करें 64 प्लस गाइज इसकी कट ऑफ़ जा सकती है। तो गाइज सोलन के में भी आप देखेंगे तो ज़्यादा वैकेंसीज यहाँ पर नहीं है, अनरिजर्व कैटेगरी की एक वैकेंसी होगी बड़ी मुश्किल से, और बाकी जो दूसरी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उसके लिए फिर भी आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी। तो जिन लोगों ने स्कोर किया है अदर कैटेगरीज में भी इतना, तो उनके वो टाइपिंग की तैयारी ज़रूर करनी चाहिए। ऊना में देखेंगे तो कट ऑफ जो है वो 60 प्लस जाएगी, क्योंकि यहाँ पर भी जनरली देखेंगे कैटेगरीज जो है वो रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पर आपको वैकेंसीज देखने को मिलेगी। और तो गाइज़ अगर किसी ने स्कोर किया है उस कैटेगरी से इतना, तो गाइज़ उनको ज़रूर टाइपिंग टेस्ट की जो है वो तैयारी अपनी करनी चाहिए। ठीक है गाइज़, जब भी इसका टाइपिंग का शेड्यूल जारी होगा तो मैं गेट इट क्लियर चैनल पे शेयर कर दूंगी। तो आपने क्या करना है, टाइपिंग की तैयारी अभी से ही शुरू कर देनी है। टाइपिंग की तैयारी कैसे करनी है, कैसे टाइपिंग टेस्ट में कैसा माहौल होता है, वो सारी सारी चीज़ें मैंने एक्सपीरियंस में मेंशन की हुई है। तो जो आप मेरे चैनल पे जाके वो वाली वीडियोस भी देख सकते हैं, नहीं तो मैं वो वीडियो जो है वो इसी वीडियो के साथ अटैच कर दूंगी, तो काइंडली आप उसको ज़रूर देखें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो आपने क्या करना है, गेट इट क्लियर चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। दोस्तों इसके रिगार्डिंग जो है अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी किसी भी तरह की, तो आपने क्या करना है, मेरे को कमेंट सेक्शन में लिखना है। गाइस आपने टाइपिंग के लिए कोई स्पेसिफिक बुक नहीं लेनी होती है, जो भी आपके पास बुक पड़ी है इंग्लिश की, आपने उसके ऊपर ही क्या करना होता है, प्रैक्टिस करनी होती है और आपने डेली प्रैक्टिस करनी होती है हाफ एन आवर। अगर आप डेली हाफ एन आवर प्रैक्टिस करते हैं तो आपको कोई भी टाइपिंग टेस्ट में जो है वो फेल नहीं कर पाता है। ठीक है, तो आप आपका इससे थोड़ा फेयर भी कम हो जाता है। और आपने क्या करना है, टाइमर लगा के प्रैक्टिस करनी है। जैसे कि आपको पता है कि 10 मिनट का आपके पास जो है वो टाइपिंग टेस्ट का रहता है टाइम, तो आपने उस चीज़ को ध्यान में रखते ही अपनी तैयारी जो है अब से शुरू कर देनी है। ठीक है दोस्तों, तो thank you, have a good day and all the best.